दोस्तो पिटवूल एक काफी ज़्यादा ताकतवर कुत्ता है जो अमेरिका में सबसे ज़्यादा पारे जाने वरे कुत्तों में से एक है वहीं लायन बिल्यों की परजाती में दूसरी सबसे बड़ी बिल्ली है जिसे जंगल के अंदर हरा पाना साइधी किसी जानवर की बस की बात हो ये दोनों ही जानवर काफी ज़्यादा खुंखार है जिसे पालने से पहले कोई भी इंसान दस वार सोचेगा तो दोस्तो आज किस वीडियो में हम बताएंगे की अगर इन दोनों जानवर लायन और पिटवूल में फाइट होगी तो कौन जीतेगा इसलिए इस वीडियो को आखरी तक जरूर देखना लेकिन इससे पहले स्वागे था आपका अमारी चैनल ग्रेट इनवार्मेंट पे अगर आप चैनल पे नई है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बगल बगल आकन होन कर दे दोस्तो सेर एक काफी जादा खतरनाक और ताकतवर जानवर है जिसकी वज़े से सेर जंगल का राजा कहलाता है आज पूरी दुनिया में सेर केवल अफरीका और भारत के गुजरा ताज्ये के गैर फोरेस्ट में ही पाई जाते हैं ये बाग के बाद दुनिया की दूसरी साथ मुकाबला करना पड़ता है जिसकी वज़े से गंबीर चोट लग जाती है और ये कभी कवार मर भी जाते है एक सेर का वज़न लगबग 250 किलो गराम तक होता है ये एक मासा हरी जानवर है जंगलों के अंदर अकसर इनका कोई सिकारी नहीं है जिसकी वज़े से पूरे जंगल पर राज करते हैं पिट बूल मूल रूप से बूल बाइडिंग और डोग फाइटिंग के लिए पाले गए थे और ये इसी खूबी के कारण अकसर ये दूसरे जानवरों पर बड़ी बहरेमी के साथ अमला करते है ये लगवग 12 साल तक जिंदा रह सकते है ये इतना मासूम से दिखने वाला कुटा काफी ज्यादा अकरामक होता है जो एक बार गुस्ते में आने के बाद काफी ज्यादा खतरनाक हो जाता है जिसके बाद इस कुटे के पास जाना साइधी किसी इंसान की बस की बात हो प्रन्तु ये देखने में काफी ज्यादा अच्छे लग अगर हम इन दोनों जानवरों के फाइट के बारे में बात करें तो इनकी फाइट में लाइन ही जीतेगा क्योंकि लाइन काफी ज़्यादा भारी भरकम और खतरनाक जानवर है जिसके सामने पिटबूल का टिक पाना साइधी मुम्किन हो आपको क्या लगता है नीचे कमेंट में लिखकर बताइए उम्मीद है दोस्त आप कोई वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक सेर कमेंट जिरून कर दे और हाँ आगे ऐसी वीडियो देखने के लिए अभी हमारी चैनल ग्रेट इनवार्मेंट को सब् झाल